हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Eklavya Study Point पर। मेरा नाम है हिमांशु सिंह। आज की इस video me हम लोग बात करने वाले हैं क्लास 11th की geography, और geography का मिड टर्म के लिए जो भी आ, कह सकते हैं सिलेबस है वो हमने कंप्लीट कर दिया है। तो अब हमें बात करनी है इसके कुछ जो इंपॉर्टेंट MCQs होते हैं उनके बारे में और इसके जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं उनके बारे में। तो इसी में हम बात करेंगे book 2 के जो MCQs होते हैं उनके बारे में। और इसमें आपको पता है जो book 2 है उसमें हमारे तीन ही चैप्टर आ रहे हैं, तो तीनों को हम एक साथ बात करेंगे, ठीक है। One shot video के अंदर हम इसको कवर करेंगे। book 2 है वो उसका जो नाम है वो है भारत भौतिक पर्यावरण, यानी कि इसमें हम भारत से रिलेटेड जो भी फैक्ट्स होते हैं उनको पढ़ते हैं, भारत का जो भौतिक भूगोल होता है उसको समझने की कोशिश करते हैं। आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं कर सकते हैं क्लास 11th ESP। यहाँ पर आपको जितने PDF नोट्स हैं वो टेलीग्राम पर फ्री में मिल जाएंगे। अगर आपको डिटेल नोट्स पढ़नी है, थ्योरीज वगैरह पढ़नी है, तो आप हमारी वेबसाइट को विजिट कर सकते हैं Eklavya Study Point dot com. यहाँ पर आप class 11 के फोल्डर में जाकर और जो geography का सेक्शन होता है उसमें चैप्टर वाइज जो थ्योरीज होती हैं उनको देख सकते हैं। MCQs को अगर और ज़्यादा प्रैक्टिस करनी है तो MCQs पढ़ सकते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस वगैरह, ये सब चीज़ें आपको वेबसाइट पर मिल जाएंगी। तो हम बात करते हैं chapter 1 के बारे में। तो जो चैप्टर है वो है भारत स्थिति, यानी कि इंडिया की लोकेशन जो है उससे रिलेटेड कुछ जो फैक्ट होते हैं वो हम समझते हैं कि जो भारत है वो विश्व के मानचित्र पर, ग्लोब पर कहाँ पर अवस्थित है। तो इसी में अगर हम पहले क्वेश्चन की बात करते हैं तो भारत विश्व के मानचित्र पर किस गोलार्ध में स्थित है। इससे पहले हम थोड़ी सी बात करते हैं कि ये अगर हम बात करते हैं, ये एक हमारी पृथ्वी हो जाती है, तो इसी के बीच से एक लाइन जाती है जिसको 0 डिग्री कहते हैं, ठीक है, जिसको इक्वेटर के नाम से जानते हैं। अगर इसके हम नॉर्थ में जाते हैं तो ऊपर हमें साढ़े तेईस डिग्री, साढ़े तेईस डिग्री अगर हम नॉर्थ में जाते हैं तो ये कर्क रेखा हो जाती है, ठीक है। लेकिन अगर हम इसी में साढ़े तेईस डिग्री साउथ में आते हैं, साउथ, साउथ में आते हैं तो इसी को मकर रेखा के नाम से जानते हैं, ठीक है, इसी को मकर रेखा कहा जाता है। और इसके बीचों बीच एक लाइन जाती है जिसको 0 डिग्री देशांतर कहा जाता है, ठीक है। और इसके इस इधर वाला जो हिस्सा होता है इसको पूर्वी गोलार्ध, इधर वाले हिस्से को पश्चिमी गोलार्ध, और जो अक्ष, अ, 0 डिग्री अक्षांश होती है उसके नीचे वाले हिस्से को दक्षिणी गोलार्ध, ऊपर वाले हिस्से को हम उत्तरी गोलार्ध के नाम से जानते हैं, उसको उत्तरी गोलार्ध कहते हैं। तो जो भारत है वो इस, इस यहाँ पर कुछ अवस्थित है, ठीक है। तो ये इसकी लोकेशन है। तो हम कह सकते हैं भारत जो है वो उत्तर पूर्वी गोलार्ध में अवस्थित है। तो यहाँ पर जो हमारा राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, उत्तर पूर्वी गोलार्ध। ओके, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है भारत का अक्षांशीय विस्तार कहाँ से कहाँ तक है। तो जो भारत का अक्षांशीय विस्तार है, जब हमने चैप्टर को पढ़ा था तो वहाँ पर हमने अच्छे से समझा था कि जो भारत है वो 6 डिग्री 4 मिनट उत्तर से लेकर 37 डिग्री 6 मिनट उत्तर तक फैल रखा है, ठीक है। उसका विस्तार हमें देखने को मिलता है।
ये है भारत की द्वीपों सहित जो भूमि है उससे रिलेटेड। लेकिन अगर हम मुख्य भूमि की बात करते हैं जहाँ से कन्याकुमारी स्टार्ट होता है तो वो आठ डिग्री चार मिनट उत्तर से लेकर सैंतीस डिग्री छः मिनट तक भारत जो है विस्तारित है। यानी कि मुख्य भूमि का जो भाग है उसका पूरा विस्तार आठ डिग्री चार मिनट से लेकर सैंतीस डिग्री छः मिनट तक है। लेकिन अगर हम भारत की ओवरऑल हम लैंड की बात करते हैं, क्षेत्र की बात करते हैं, पूरी भूमि की बात करते हैं, तो वो छः डिग्री चार मिनट उत्तर से लेकर सैंतीस डिग्री छः मिनट है। ठीक है, तो यहाँ पर जो हमारा ऑप्शन नंबर ए है वो सही हो जाएगा। भारत का जो देशांतरीय विस्तार है वो कहाँ से कहाँ तक है? तो भारत का जो देशांतरीय विस्तार है वो ऑप्शन नंबर सी अड़सठ डिग्री साठ मिनट पूरब से लेकर सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूरब में हमें भारत देखने को मिलता है। ठीक है, भारत का कुल क्षेत्रफल कितना है? तो जब हमने चैप्टर को पढ़ा था तो वहाँ पर हमने समझा था कि भारत का जो पूरा लैंड एरिया है वो है बत्तीस सतासी दो सौ तिरसठ किलोमीटर, यानी कि बत्तीस लाख सतासी हज़ार दो सौ तिरसठ किलोमीटर पूरे क्षेत्र में भारत का विस्तार है। उत्तर से दक्षिण तक भारत की लंबाई कितनी है? यानी कि अगर हम यहाँ से बात करते हैं ऊपर से लेकर और पूरे एंड तक यहाँ तक आते हैं तो भारत की जो टोटल लेंथ है वो कितनी हो जाती है? तीन हज़ार दो सौ चौदह किलोमीटर। ठीक है, तो हमारा जो ऑप्शन नंबर बी है वो हो जाएगा सही। और अगर हम बात करते हैं भारत की पूरब से पश्चिम तक की जो टोटल लंबाई है, यानी कि इस एरिया से लेकर यहाँ से यहाँ तक, तो वो है 2933 किलोमीटर। ठीक है, तो तो अगले क्वेश्चन में हमारा जो ऑप्शन नंबर बी है वो हो जाएगा सही। तो 2933 किलोमीटर है पूरब से पश्चिम तक भारत की लंबाई। कर्क रेखा की अगर हम बात करते हैं तो अभी हमने बात की थी, कर्क रेखा का जो नाम है, जो अक्षांश है वो है साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ, साढ़े तेईस डिग्री उत्तर। ठीक है, कर्क रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है? तो भारत के टोटल आठ राज्यों से होकर गुजरती है, जिसमें सबसे पहले गुजरात आता है, उसके बाद में थोड़ा सा हिस्सा राजस्थान में आता है इसका, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, वेस्ट बंगाल यानी कि पश्चिम बंगाल, उसके बाद में त्रिपुरा और मिजोरम। तो इन आठ राज्यों से होकर ये गुजरती है। लेकिन अगर हम बात करते हैं एक ट्रिक की, मैंने आपको बताई थी कि जो ट्रिक होती है उसमें क्या होता है, तो ट्रिक का जो नाम था वो कुछ इस तरीके से था कि आप जो राज्य होते हैं उनको अच्छे तरीके से याद कर सकते हो। तो जो ट्रिक थी वो थी मित्र पर गमछा झार। अगर आप इसको मैप के थ्रू याद नहीं कर पाते हो तो आप इस ट्रिक से याद कर सकते हो। झार से झारखंड, छ से छत्तीसगढ़, म से मध्य प्रदेश, ग से गुजरात, र से राजस्थान, प से पश्चिम बंगाल, त्र से त्रिपुरा और मी से मिजोरम। ठीक है, तो ये आठ राज्य हैं, इनको आप इस ट्रिक से भी याद कर सकते हो अगर आप मैप के थ्रू नहीं कर पा रहे हो तो। ठीक है, फिर अगले क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं तो वो है निम्नलिखित में से कौन सा राज्य कर्क रेखा से नहीं गुजरता है। तो अभी हमने समझा था कि जो मध्य प्रदेश है वो भी गुजरता है, मिजोरम, गुजरात, ये तीनों गुजरते हैं, लेकिन जो बिहार है वो यहाँ से नहीं गुजरता है। ठीक है, तो हमारा जो ऑप्शन नंबर डी है वो हो जाएगा सही। मानक यामोत्तर रेखा की स्थिति कितनी डिग्री है? तो जब हमने चैप्टर को पढ़ा था तो वहाँ पर हमने समझा था कि साढ़े बयासी डिग्री पूरब, साढ़े बयासी डिग्री जो ईस्ट में जो एक देशांतर जाती है उसको भारत की मानक यामोत्तर रेखा कहा जाता है, और यहीं से भारत में समय का जो निर्धारण है वो होता है। ठीक है, तो ये भारत की जो यामोत्तर रेखा वो गुजरती है। अगर हम इसके राज्यों की बात करते हैं, ये टोटल पाँच राज्यों से गुजरती है, जिसमें सबसे पहले यूपी, उसके बाद में थोड़ा सा हिस्सा एमपी का आता है, फिर इसमें छत्तीसगढ़ आते हैं, फिर उड़ीसा, ठीक है, और इसके बाद में आंध्र प्रदेश। ठीक है, तो ये जो पांच राज्य होते हैं यहाँ सर हमारी जो मानक यामोत्तर रेखा होती है वो गुजरती है। भारत के समय का जो निर्धारण होता है वो मानक यामोत्तर रेखा के द्वारा किया जाता है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए वो है सही। मानक यामोत्तर रेखा भारत के कितने राज्यों से गुजरती है? तो वो पांच राज्यों से गुजरती है। अभी हमने बात की है कौन कौन से जो राज्य हैं, यूपी, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश। ठीक है, तो इन राज्यों से भारत की मानक यामोत्तर रेखा गुजरती है। भारत में अगर वर्तमान राज्यों की बात, वर्तमान में कुल राज्यों की बात करते हैं तो वो टोटल कितने हैं? अट्ठाईस हैं। अब इससे रिलेटेड जो कंफ्यूजिंग पॉइंट्स थे वो मैंने आपको चैप्टर में क्लियर करे थे, जिसमें सबसे पहले दो हज़ार चौदह में भारत का जो उनतीसवां राज्य था वो तेलंगाना बन के आया था। फिर दो हज़ार उन्नीस में जम्मू कश्मीर से राज्य का दर्जा वापस ले लिया गया और उसको दो केंद्र शासित प्रदेशों में विभाजित कर दिया था। और उससे पहले भारत में टोटल सात केंद्र शासित प्रदेश थे। ठीक है, तो दो हज़ार उन्नीस से पहले भारत में टोटल उनतीस राज्य और सात केंद्र शासित प्रदेश थे, लेकिन जम्मू कश्मीर से राज्य का दर्जा वापस ले लिया तो वहाँ से एक जो राज्य था वो कम हो गया, अट्ठाईस हो गए, और जो के दो केंद्र शासित प्रदेश बढ़ गए थे, क्योंकि जम्मू कश्मीर को लद्दाख और जम्मू कश्मीर दो केंद्र शासित प्रदेशों में विभाजित कर दिया था, तो वहाँ से सात प्लस दो नौ हो जाते हैं। ठीक है, लेकिन फिर छब्बीस जनवरी दो हज़ार बीस को जो दादर नगर हवेली और दमन और दीव थे उन दोनों को मर्ज कर दिया, तो वहाँ से एक जो केंद्र शासित प्रदेश था वो घट गया और अभी वर्तमान में हमें आठ केंद्र शासित प्रदेश और अट्ठाईस राज्य देखने को मिलते हैं। ठीक है, तो भारत में कुल राज्य कितने हैं? वो हैं अट्ठाईस। जम्मू और कश्मीर से जो स्टेट था उसका स्टेटस कब लिया गया था? दो हज़ार उन्नीस से, और उसको दो केंद्र शासित प्रदेशों में, दो यूटीज़ में, यूनियन टेरिटरी में इसको डिवाइड कर दिया था। भारत की मुख्य भूमि की कुल तटीय लंबाई कितनी है? तो वो है इकसठ सौ किलोमीटर। लेकिन अगर हम द्वीपों सहित की बात करते हैं तो वो है सात हज़ार पाँच सौ सत्रह किलोमीटर। ठीक है, यानी कि द्वीप और जो भारत के जितने भी राज्य हैं वो मिलकर इतनी बाउंड्री शेयर करते हैं, कोस्टल लाइन शेयर करते हैं ओशंस के साथ में। ठीक है, अगला जो क्वेश्चन है, भारत के उत्तर में कौन सी पर्वत श्रृंखला अवस्थित है? तो भारत के उत्तर में हिमालय पर्वत श्रृंखला है वो अवस्थित है। भारत के दक्षिण की बात करते हैं तो तो वहाँ पर नीलगिरी पर्वत श्रृंखला है। भारत के अगर हम पश्चिम में बात करते हैं तो वहाँ पर अरावली पर्वत श्रृंखला है। अगर हम सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला की बात करते हैं तो जो मध्य भारत का हिस्सा है वहाँ पर हमें ये देखने को मिलती है। तो हमारा जो ऑप्शन नंबर बी है वो सही हो जाएगा। ठीक है, अगला जो क्वेश्चन है वह भारत का पश्चिमी तट किस सागर से घिरा हुआ है? तो भारत का अगर हम तट की बात करते हैं तो यहाँ पर हमें बे ऑफ बंगाल देखने को मिलती है, यानी कि बंगाल की खाड़ी, और यहाँ पर हमें अरब सागर देखने को मिलता है, ठीक है। तो भारत का जो पश्चिम तट है वो अरब सागर से घिरा हुआ है और भारत का जो पूर्वी तट है वो बंगाल की खाड़ी से घिरा हुआ है और ये दोनों किसका भाग है? ये दोनों हिंद महासागर का एक भाग है। तो भारत के पश्चिमी तट की अगर हम बात करते हैं वो अरब सागर से घिरा हुआ है। भारत के सबसे बड़े तटीय राज्य की बात करते हैं तो वो है गुजरात। तो यहाँ से आपका जो chapter 1 है उसके जो MCQs होते हैं वो ख़त्म होते हैं। अगर आपको और ज़्यादा MCQs चाहिए तो आप जो हमारी वेबसाइट है उसको ज़रूर विजिट करें, वहाँ पर आपको ज़्यादा से ज़्यादा MCQs मिल जाएंगे, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं चैप्टर सेकंड के बारे में। चैप्टर सेकंड वो है संरचना तथा भू आकृतिक विज्ञान। तो भारत की किस तरीके से संरचना है, क्या क्या भारत में पाया जाता है, कौन कौन से भौगोलिक प्रदेश हमें देखने को मिलते हैं, तो उससे रिलेटेड जो MCQs होते हैं उनको हम इसके अंदर कवर करेंगे। तो भारत के भूगोल के किस खंड की उत्तरी सीमा कच्छ से दिल्ली और फिर गंगा डेल्टा तक जाती है? तो जो भारत का प्रायद्वीपीय खंड है उसकी सीमा, उसकी जो उत्तरी सीमा है कच्छ से मिलती है, फिर दिल्ली और फिर जो गंगा डेल्टा का जो मैदान है वहाँ तक जाती है, ठीक है। तो नीचे वाला जो हिस्सा होता है वो प्रायद्वीपीय खंड कहलाता है। हिमालय किस रूप में भारतीय उपमहाद्वीप और मध्य एशिया के देशों के बीच में खड़ा है? तो हिमालय जो है वो भारतीय उपमहाद्वीप है, उसको जो एशिया है उसे थोड़ा सा अलग करता है। तो ये एक म, जो मजबूत लंबी दीवार है उसके रूप में भी खड़ा है, जलवायु विभाजक का भी काम करता है, क्योंकि अगर हम ऊपर की बात करते हैं, एशिया के उस साइड की बात करते हैं, तो वहाँ पर हमें जो जलवायु काफ़ी ज़्यादा ठंडी देखने को मिलती है। तो जो हिमालय है वो एक दीवार के रूप में, एक जलवायु विभाजक के रूप में खड़ा है, जो जो ठंडी ठंडी हवाएं होती हैं उनसे भारत की रक्षा करता है, ठीक है। सांस्कृतिक विभाजक के रूप में भी ये खड़ा हुआ है। तो हमारा जो ऑप्शन नंबर डी है वो सही हो जाएगा। तो कौन सी पर्वत श्रृंखलाएं भारत में अव, अवशिष्ट पहाड़ियों के रूप में जानी जाती हैं? तो अवशिष्ट जो पहाड़ियाँ, कुछ ऐसी पहाड़ियाँ होती हैं जो बहुत ज़्यादा प्राचीन होती हैं और जिनका हम कह सकते हैं अपक्षय हो रहा होता है, वो कमज़ोर हो रही होती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अरावली और जो महेंद्रगिरी की जो पहाड़ियाँ हैं वो अवशिष्ट पहाड़ियों के रूप में हम जानते हैं उनको। हिमालय की पर्वत श्रृंखलाओं की भूवैज्ञानिक संरचना कैसी मानी जाती है? तो हिमालय जो है काफ़ी ज़्यादा दुर्बल है और लचीला है, यानी कि काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट है, काफ़ी ज़्यादा फ्लेक्सिबल है। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वो हमारा सही हो जाएगा। सिंधु गंगा ब्रह्मपुत्र का मैदान मुख्य रूप से किस प्रकार की सामग्री से बना है? तो अगर हम सिंधु गंगा ब्रह्मपुत्र मैदान की बात करते हैं तो वो नदियां जो अपने साथ, ये जो नदियां होती हैं अपने साथ जलोढ़ लेकर आती हैं, जलोढ़ अवसाद लेकर आती हैं, तो उससे निर्मित होता है। ओके, अगर हम अगले क्वेश्चन की बात करते हैं वो है भारतीय प्रायद्वीप किस प्रकार की जो चट्टानें उससे बना है? तो ये नाइस और जो ग्रेनाइट की चट्टानें होती हैं वो उससे बना होता है हमारा भारतीय प्रायद्वीप खंड। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वो हमारा सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, उत्तर भारत का मैदान किस नदी के निक्षेप से बना होता है? तो यहाँ पर हमें सिंधु नदी भी देखने को मिलती है, वो अपना जो जो भी मटेरियल होता है उसको रेज करके ला, इरोज करके लेकर आती है, उसको हम कह सकते हैं अपरदन करके लेकर आती है और यहाँ पर आके उसको निक्षेपित कर देती है, डिपॉजिट कर देती है, तो उससे बनता है। गंगा, जो गंगा नदी होती है वो भी जलोढ़ लेकर आती है और ब्रह्मपुत्र नदी भी, ठीक है। तो इन तीनों नदियों के माध्यम से जो भी जलोढ़ अवसाद लेकर आते हैं तो उत्तर भारत का मैदान निर्मित होता है। तो ऑप्शन नंबर जो डी है वो हमारा सही हो जाएगा। पृथ्वी की अनुमानित आयु की अगर हम बात करते हैं वो है 460 करोड़ वर्ष, ठीक है। तो ये टोटल इसकी आयु मानी जाती है। प्रायद्वीपीय नदियाँ होती हैं वो किस दिशा में बहती हैं, तो वो पूरब दिशा में बहती हैं, पश्चिम से पूरब दिशा में उनका प्रवाह हमें देखने को मिलता है। अगला जो क्वेश्चन है वो है भारतीय प्लेट किस भूवैज्ञानिक प्लेट के साथ टूटकर अलग हुई है। तो आपको पता होगा जब हमने प्लेटों के बारे में पढ़ा था तो जो बुक वन है उसमें भी हमने समझा था कि जो भारतीय प्लेट है वो ऑस्ट्रेलियन जो प्लेट थी उससे अलग हुई थी, तो उसका एक भाग थी है। उत्तर भारत के मैदान की जो औसत चौड़ाई है वो कितनी है, वो है डेढ़ सौ से तीन सौ किलोमीटर। इसी के बाद में जो भारत की उत्तर तथा उत्तर पूर्वी पर्वतमालाओं में कौन प्रमुख जो प्रमुख पर्वत श्रृंखलाएं वो शामिल होती हैं, यानी कि जो उत्तर पूर्वी पर्वतमालाएं होती हैं उसमें कौन कौन सी श्रृंखलाएं शामिल होती हैं। तो इसमें जो ट्रांस हिमालयन होते हैं, रेंजेस होती हैं वो भी देखने को मिलती है। ग्रेटर हिमालय जो मिडिल हिमालय होता है, ठीक है, मध्य हिमालय वो भी देखने को मिलता है। तो ये जो तीन पर्वत श्रृंखलाएं होती हैं वो हमें देखने को मिलती हैं। ये तीन तो हैं ही, इसी के साथ में एक और पर्वत श्रृंखला होती है जिसको शिवालिक श्रेणी के नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो शिवालिक जो श्रेणी है वो भी उत्तर पूर्वी पर्वतमालाओं का एक हिस्सा मानी जाती है, ठीक है, एक उसका हिस्सा होती है। उत्तर भारत के मैदान की जो जलोढ़ निक्षेप होते हैं उसकी गहराई कितनी होती है, तो वो हज़ार से दो हज़ार मीटर होती है, यानी कि एक किलोमीटर से दो किलोमीटर के बीच की गहराई तक अगर हम जाएंगे तो वहाँ पर हमें जलोढ़ जो निक्षेप होते हैं वो देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन वो है भाबर क्षेत्र की चौड़ाई कितनी होती है, तो जो शिवालिक श्रेणी होती है उसके नीचे अगर हम आठ से दस किलोमीटर आते हैं तो यहाँ पर हमें भाबर क्षेत्र देखने को मिलता है, ठीक है। तो यहाँ पर कंकड़ पत्थर होते हैं और जो नदियाँ होती हैं वो यहाँ पर विलुप्त हो जाती हैं। तो ऑप्शन नंबर जो है वो हमारा सही हो जाएगा। तराई क्षेत्र की चौड़ाई कितनी होती है, शिवालिक, शिवालिक के बाद में भाबर आता है, यहाँ पर आठ से दस जो किलोमीटर तक। उसके बाद में अगर हम यहाँ से दस से बीस किलोमीटर तक आते हैं, किलोमीटर तक आते हैं तो यहाँ पर हमें जो तराई वाला एरिया होता है वो देखने को मिलता है। और तराई वाला जो एरिया होता है काफ़ी ज़्यादा हम कह सकते हैं जो जीव जंतु होते हैं, वनस्पति वगैरह होती है, तो उनका एक घर माना जाता है, उनका निवास स्थान माना जाता है। जलोढ़ को किन भागों में बांटा जाता है, तो जो जलोढ़ मृदा होती है, जलोढ़ जो निक्षेप होते हैं उनको दो भागों में बांटा जाता है, जिसमें सबसे पहले बांगर आती है। जो पुरानी जलोढ़ होती है, नदियाँ बहुत टाइम पहले जो भी निक्षेप लेकर आती थी, ठीक है, तो उनको डिपॉजिट किया था तो वो बांगर कहलाते हैं। और जो नए नए निक्षेप होते हैं उनको खादर के नाम से जाना जाता है। तो ऑप्शन नंबर जो डी है वो हमारा सही हो जाएगा। मध्य उच्च भूमि की जो पूर्वी सीमा होती है वो कौन सी होती है, तो अगर हम बात करते हैं मध्य, जो भारत का मध्य भाग होता है तो उसकी जो पूर्वी सीमा होती है वो राजमहल की पहाड़ियाँ होती हैं।
भारतीय मरुस्थल में किस नदी का प्रवाह महत्वपूर्ण है? तो भारत का जो मरुस्थल है वहाँ पर लूनी नदी प्रवाहित होती है और लूनी नदी जो है राजस्थान की एक इंपॉर्टेंट नदी होती है। और ये कैसी भूमि है, कैसी नदी है? एक ये भूमि आबद्ध नदी है, यानी कि लैंड लॉक्ड रिवर हम इसको कह सकते हैं। इसका मतलब क्या होता है कि जो नदी होती है वो पहाड़ों से निकलती है और यहाँ से प्रवाहित होती हुई जाती है और इधर इसको विसर्जित तो यहाँ पर अरब सागर में करना चाहिए था, लेकिन ये जो गुजरात का कच्छ है, कच्छ एरिया है, वहाँ पर जाकर अपना जल विसर्जित कर देती है, वहाँ पर जाकर विलुप्त हो जाती है। तो इसीलिए इसको भूमि आबद्ध नदी, लैंड लॉक्ड रिवर के नाम से जाना जाता है। जो प्लाया झीलें होती हैं, यानी कि जो लूनी नदी होती है वो यहाँ पर जाती है, तो यहाँ से जो प्लाया झीलें होती हैं उनका निर्माण करती है, उसमें जाकर अपना जल विसर्जित कर देती है। और जो प्लाया झीलें होती हैं उनका जो जल होता है वो कैसा होता है? खारा होता है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर जो है वो हमारा सही हो जाएगा। भारत का एकमात्र जीवंत ज्वालामुखी कहाँ पर स्थित है? तो भारत का जो एकमात्र जीवंत ज्वालामुखी है वो बैरन द्वीप में है, जो अंडमान निकोबार का एक हिस्सा है। उसके बाद में पूर्वी तट पर कौन कौन से राज्य अवस्थित है? तो जो हमारा ऑप्शन नंबर डी है वो सही हो जाएगा, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु। तो ये भारत का जो पूर्वी तट है यहाँ पर अवस्थित होते हैं। पश्चिम बंगाल, फिर उसके बाद में उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, ये जो राज्य होते हैं ये भारत के पूर्वी तट पर अवस्थित हैं। इसके बाद में जो नेहरू ट्रॉफी बल्लमकाली नौका जो दौड़ है उसका आयोजन कहाँ पर होता है? तो उसका जो आयोजन होता है पुन्नामदा कयाल केरल के अंदर इसका आयोजन किया जाता है। ठीक है, इसके बाद में अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में कितने द्वीप हैं? तो यहाँ पर पाँच सौ बहत्तर जो द्वीप हैं उनसे मिलकर अंडमान निकोबार द्वीप समूह बना है। लक्षद्वीप समूह कित जो किससे बना है? तो ये प्रवाल निक्षेप होते हैं उनसे बना है। प्रवाल हम कह सकते हैं कुछ छोटे छोटे जीव होते हैं, तो जब वो जीव मर जाते हैं और एक संगठन बनाकर इकट्ठे हो जाते हैं तो कुछ टाइम के बाद में ऊपर उभर कर चले आते हैं, तो फिर वहाँ पर ये जो द्वीप समूह होते हैं उनका निर्माण होता है। तो ये प्रवाल निक्षेप होते हैं। ठीक है, तो यहाँ से हमारा जो चैप्टर नंबर सेकंड होता है वो होता है ख़त्म। अब हम बात करते हैं चैप्टर थर्ड के बारे में, जो है ड्रेनेज सिस्टम, अपवाह तंत्र। ठीक है, तो इससे रिलेटेड जो नदियों से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट MCQs बनते हैं, अब हम उनको उनके बारे में बात करते हैं। तो समुद्र में जल विसर्जन के आधार पर अपवाह तंत्र कितने प्रकार के होते हैं? तो समुद्र में जल की बात करते हैं तो यहाँ पर दो हमें अपवाह तंत्र देखने को मिलते हैं। तो जो अपवाह तंत्र होते हैं, एक तो जो यहाँ पर अरब सागर होता है उसमें अपना जल विसर्जित करते हैं। ठीक है, अरब सागर में जल विसर्जित करने वाली जो नदियाँ होती हैं वो इसमें आती हैं, और जो बंगाल की खाड़ी में जल विसर्जित करती हैं वो आती हैं। ठीक है, तो बंगाल की खाड़ी में जो नदियाँ अपना जल विसर्जित करती हैं वो इसमें आती हैं। ठीक है, तो ये दो जो अपवाह तंत्र होते हैं इस आधार पर समुद्र में जल विसर्जन के आधार पर हमें देखने को मिलते हैं। नदियाँ किस आधार पर प्रमुख, मध्यम और लघु नदी द्रोणी में विभाजित की जाती हैं? तो उनके अपवाह क्षेत्र के आकार के आधार पर, यानी कि अपवाह क्षेत्र है उसका आकार क्या है, ठीक है, उनका जो टोटल एरिया है वो कितना है, तो इसी के माध्यम से प्रमुख, मध्यम और जो लघु नदी द्रोणी होती है उनके उसमें विभाजित किया जाता है। अगर हम प्रमुख की बात करते हैं तो बीस हज़ार किलोमीटर से ये हमें ज़्यादा देखने को मिलती है। मध्यम की बात करते हैं तो दो हज़ार से बीस हज़ार किलोमीटर के बीच में देखने को मिलती है। और अगर हम लघु नदी द्रोणी की बात करते हैं तो ये 500 किलोमीटर से 2000 किलोमीटर के बीच में देखने को मिलती है। इनका अपवाह क्षेत्र इनमें फैला होता है, ठीक है। तो इसके आधार पर ये विभाजन होता है। कौन सी नदी अरब सागर में जल विसर्जित करती है? अगर हम महानदी की बात करते हैं तो ये बंगाल की खाड़ी में, कृष्णा नदी बंगाल की खाड़ी में, ठीक है। और जो नर्मदा नर्मदा नदी होती है तो वो बंग, जो अरब सागर है उसमें जाकर अपना जल विसर्जित करती है। अगला जो क्वेश्चन है, अब हिमालयी अपवाह तंत्र किस समुद्र में जल विसर्जित करता है, कौन से भाग में? तो बंगाल की खाड़ी में हिमालयी अपवाह तंत्र होता है, यानी कि हिमालय से जो भी नदियाँ निकलती हैं वो बंगाल की खाड़ी में जाकर अपना जल विसर्जित करती हैं। किस प्रकार के अपवाह तंत्र में 77% जो जल होता है बंगाल की खाड़ी में अपना विसर्जित कर देता है। तो यहाँ पर जो हिमालयी अपवाह तंत्र की जितनी भी नदियाँ हैं उसमें जो जल प्रवाह होता है वो 77% होता है पूरी नदियों का, और वो सभी नदियाँ जाकर जो बंगाल की खाड़ी है उसमें अपना जल विसर्जित कर देती हैं। अगला जो क्वेश्चन है वो है बिहार का शोक, शोर ऑफ बिहार किसे कहा जाता है? तो वो कोसी नदी को कहा जाता है, ठीक है, क्योंकि ये जो नदी है वो जो मार्ग होता है उसको परिवर्तित करने के लिए, उसके बदलने के लिए जानी जाती है, और जब ये मार्ग परिवर्तित करती है तो बहुत तबाही मचाती है, पूरे बिहार के अंदर बाढ़ लेकर आती है, तो इसीलिए इसको बिहार का शोक कहा जाता है। कौन सा जल संभर प्रमुख नदी द्रोणी में आता है, यानी कि जिसका अपवाह क्षेत्र बीस हज़ार किलोमीटर से ज़्यादा होता है, ठीक है, तो वो इसके अंदर आते हैं। तो यहाँ पर जो गंगा नदी है उसका अपवाह क्षेत्र बीस हज़ार किलोमीटर से ज़्यादा है, तो इसीलिए वो प्रमुख नदी द्रोणी में आते हैं, ठीक है। इसके बाद में पंचनद जो है वो किससे संबंधित है? पंचनद सिंधु नदी से संबंधित है, जिसमें जो पांच नदियां होती है वो मिलकर पंचनद का निर्माण करती हैं और आगे जाकर पंचनद के रूप में जो सिंधु नदी होती है उसमें मिल जाती है। गंगा नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी यमुना है, ठीक है, तो यमुना जो नदी है वो गंगा नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी है, जो कहाँ से निकलती है? गंगोत्री यमुन, जो यमुनोत्री हिमनद है उससे निकलती है। गंगा नदी की बात करते हैं तो वो गंगोत्री हिमनद से निकलती है। ब्रह्म, जो ब्रह्मपुत्र नदी है उसका अन्य नाम क्या है? उसका नाम है सांगपो, ठीक है, तो इसको तिब्बत में सांगपो के नाम से जाना जाता है। सिंधु सिंधु नदी की कुल लंबाई की अगर हम बात करते हैं वो है 2880 किलोमीटर। फिर उसके बाद में नर्मदा नदी की बात करते हैं तो उसका जो उद्गम स्थान है वो है अमरकंटक पठार, तो अमरकंटक जो पठार है वहाँ से नर्मदा नदी निकलती है। लूनी नदी का उद्गम स्थान अरावली पर्वत श्रृंखला से ये नदी निकलती है। उसके बाद में नर्मदा नदी किस घाटी से बहती है? तो वो एक भ्रंश घाटी से बहती है। अगला जो क्वेश्चन है, किस नदी को बंगाल का शोक कहा जाता है? तो जो दामोदर नदी होती है उसको बंगाल का शोक कहा जाता है, क्योंकि जैसे बिहार का शोक कोसी नदी होती है वो बाढ़ लेकर आती है, इसी तरीके से जो दामोदर नदी होती है वो भी बिहार जो बंगाल होता है उसमें काफ़ी ज़्यादा तबाही मचाती है, काफ़ी ज़्यादा बाढ़ लेकर आती है, इसी वजह से इसको बंगाल का शोक कहा जाता है। प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र की नदियाँ किस दिशा में बहती हैं? तो ये पश्चिम से पूरब की ओर प्रवाहित होती हैं। महानंदा नदी है उसका स्रोत कहाँ से है? उसका स्रोत है वो है दार्जिलिंग, ठीक है, तो दार्जिलिंग से पश्चिम बंगाल से ये निकलती है। तो यहाँ से हमारे जो क्वेश्चन होते हैं वो होते हैं ख़त्म। और अगर आपको और ज़्यादा MCQs चाहिए और तो आपको डेफिनेटली हमारी जो वेबसाइट है उसको विजिट करना चाहिए और वहाँ पर आपको ज़्यादा से ज़्यादा MCQs मिल जाएंगे हर चैप्टर के, ठीक है। तो, तो इस video में बस इतने ही चैप्टर हैं और जल्दी हम इसके जो अलग चैप्टर, जो हमारी जो बुक वन है और इसके जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं उनको भी स्टार्ट करेंगे। Thank you. जय हिंद, जय भारत।